नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी पौधे के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, यदि आप इसका सेवन लगातार एक महीना कर लेंगे तो पूरे साल भर आपको कभी कोई भी बीमारी नहीं होगी। यदि आपके शरीर में खून की खराबी है तो दोस्तों वो भी दूर हो जाएगी, क्योंकि ये खून को साफ करेगा, आपके चेहरे पर नया ग्लो लाएगा, आपके चेहरे को चमका देगा। दोस्तों, यदि आपके पेट में कीड़े हैं या पेट में गंदगी भरी पड़ी है, आपको कब्ज, गैस, एसिडिटी की समस्या है, तो दोस्तों तब भी ये पौधा एक चमत्कारी इलाज की तरह काम करेगा और आपकी इन सभी समस्याओं का समाधान करेगा। यदि आपके चेहरे पर मुहासे हैं तो उनको दूर करेगा, आपके चेहरे पर नया ग्लो लाएगा। दोस्तों, यदि आपको जल्दी जल्दी से बुखार, पीलिया की समस्या है तो दोस्तों उसका भी इलाज करेगा और पीलिया की समस्या खून की खराबी के कारण अधिक होती है। बुखार की समस्याएं भी आपकी दूर हो जाएंगी। दाद, खाज, खुजली, ये सभी समस्याएं खून की खराबी के कारण होती हैं दोस्तों, ये भी दूर हो जाएंगी। यदि आपको हड्डियों का बुखार है, यानी हड्डियों से आपके कांपने की आवाज आती है, कटकट करती हैं, हड्डियों की कमजोरी है, कटकट की आवाज आती है या हड्डियां आपकी कांपती रहती हैं, तो दोस्तों उसका भी इससे कारगर कोई इलाज हो, हो नहीं सकता। दोस्तों ऐसी ही सौ से अधिक बीमारियों का काल है ये दोस्तों पौधा, और आपको मिल भी बिल्कुल फ्री में जाएगा, क्योंकि ये पौधा सड़क किनारे, पार्क वगैरह में, खेतों में, जंगलों में, हर जगह बड़ी ही आसानी से मिल जाता है। और दोस्तों आपके शरीर की सारी बीमारियों का इलाज इस एक पौधे के पास है। दोस्तों इस पौधे के आप पत्तों का प्रयोग कर सकते हैं, छाल का प्रयोग कर सकते हैं, जड़ का प्रयोग कर सकते हैं और पूरे पौधे की लकड़ी का प्रयोग भी कर सकते हैं। यानी ये पूरा पौधा आपके लिए बहुत अधिक कारगर है। इस पौधे के तेल का प्रयोग भी आप कर सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं शीशम के पौधे की, शीशम के पेड़ की। दोस्तों शीशम का पेड़ हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है, चाहे इसका तना हो, इसकी जड़ हो, इसका तेल हो, इसके पत्ते हों या इस शीशम की लकड़ी हो। दोस्तों ये सभी हमारे शरीर के लिए एक वरदान की तरह काम करते हैं, हमारे शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाने का काम करते हैं। दोस्तों चाहे आपको दर्द की समस्या हो, दांतों में दर्द हो, सर में दर्द हो, जोड़ों में दर्द की समस्या हो, तो दोस्तों आपने क्या करना है, शीशम के तेल का प्रयोग करना है। दांतों में है तो आप फोहे को शीशम के तेल में डुबोकर अपने दांत में रख लें। सर में दर्द है तो सर पर मालिश करें।
जोड़ों में दर्द है तो जिस भी स्थान पर आपको दर्द रहता है वहां पर आप शीशम के तेल की मालिश करें और दोस्तों आपका सभी तरह का दर्द छूमंतर की तरह गायब हो जाएगा। ये आपके दर्द को चाट लेगा। दोस्तों हृदय के रोगों में भी ये बहुत अधिक कारगर है। दोस्तों यदि आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, ब्लड प्रेशर की आपको समस्या रहती है, खून में गंदगी है, आप खून को साफ करना चाहते हैं या आपको हार्ट अटैक, हार्ट ब्लॉकेज की समस्या है, तो दोस्तों इसके लिए भी शीशम के पत्ते आपके लिए बहुत अधिक कारगर हैं। दोस्तों आप इसमें शीशम के पत्तों का रस पी सकते हैं। शीशम के पत्तों का पाँच से छह पत्तों का रस निकालकर इसका उसका सेवन कर सकते हैं। इससे आपके खून की गंदगी भी दूर होगी, कोलेस्ट्रॉल लेवल सही होगा। दोस्तों इसके साथ में आप शीशम के तेल में खाना बनाकर भी उसका सेवन कर सकते हैं। यानी दोनों तरीके में से किसी भी तरीके से आप इस शीशम के पत्तों का तेल का किसी भी प्रकार से सेवन कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपकी लाल आंखें रहती हैं या आंखों में कमजोरी है तो आप दोस्तों शीशम के पत्तों के रस का सेवन कीजिए, इससे आपको बहुत अधिक फायदे मिलेंगे। और शीशम के पत्तों की लुगदी बनाकर रात भर के लिए अपनी आंखों पर बांधकर सो जाइए किसी पट्टी की सहायता से। दोस्तों लालीपन की समस्या, आंखों की कमजोरी की समस्या, ये सभी दूर हो जाएंगी। दोस्तों यदि इसके अलावा आपको कोई भी चर्म रोग है तो दोस्तों उसके लिए भी ये नुस्खा बहुत अधिक कारगर है। हर प्रकार के चर्म रोग का इलाज करता है। आपने वहां पर शीशम के तेल की मालिश करनी है और आपने शीशम के पत्तों के रस का सेवन जरूर करना है, क्योंकि शीशम के पत्तों का रस का सेवन करने से आपके शरीर के अंदर जो भी बीमारियां होंगी वो दूर हो जाएंगी। आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ जाएगी, जिससे कि आप छोटी मोटी बीमारियों से बचे रहेंगे। आपके शरीर की हड्डियों की कमजोरी का इलाज हो जाएगा, हड्डियों से कटकट की आवाज नहीं आएगी, आपके चेहरे पर नया ग्लो आ जाएगा, पेट के रोगों का इलाज हो जाएगा, कब्ज, गैस और एसिडिटी से आप बचे रहेंगे। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इस शीशम के पेड़ का प्रयोग शुरू कर दीजिए। आप इसके छाल का काढ़ा बनाकर सेवन कर सकते हैं पूरे शरीर की सफाई के लिए, शरीर की गंदगी, पेट की गंदगी को बाहर निकालने के लिए, शरीर की गंदगी को साफ करने के लिए, अपने शरीर को डिटॉक्स करने के लिए, खून की खराबी को दूर करने के लिए आप इसके पत्तों के रस का सेवन कर सकते हैं। बाहर लगाने के लिए आप शीशम के तेल का प्रयोग कर सकते हैं। और दोस्तों ये सभी आपको फ्री में ही अवेलेबल है। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे का आज ही प्रयोग कीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।